हमारा जीवन जिनके कारण चल रहा है और हमारी मृत्यु भी जिनकी इच्छा पर निर्भर है। अच्छा विचार करिए, हमारा जन्म हमारे हाथ में होता तो कोई भी किसी निर्धन के घर में या किसी गरीब के घर में जन्म लेना पसंद करता? हर आदमी किसी बड़े व्यक्ति के यहां, धनवान के यहां जाके जन्म लेना पसंद करता है। लेकिन हमारा जन्म हमारे हाथ में नहीं है। किसके हाथ में है? बोले हमारे कर्मानुसार परमात्मा हमें जन्म देकर भेजते हैं। जन्म आदि के जो हेतु हैं, अब हम ये भी ना माने कि हमने अच्छे कर्म किए इसलिए मनुष्य बन गए। हमारे मानसकार तो कहते हैं कि भैया मनुष्य बने हैं, ये हमारे पुण्यों का प्रभाव नहीं है, ये मनुष्य बने हैं, ये भगवान की कृपा है। दे तू कृपा बिनु हेतु सने,
कृपा बिनु हेतु सने,
दे तो कृपा बिनु हेतु सने।
हेतु कृपा बिनु हेतु सने।
बोले स्नेही परमात्मा ने बिना किसी हेतु के केवल दया करके हमें ये मानव देह प्रदान किया है। उन्हीं की कृपा से यह जीवन चल रहा है और उन्हीं की इच्छा पर हमारी मृत्यु ने है। सत्य, प्रेम, करुणा, संत मुरारी बापू तीन शब्दों को बहुत महत्व देते हैं। बोले सत्य, प्रेम और करुणा। जीवन की शुरुआत, इन जीवन हमारा जो है वो इन तीनों में है। इसको उल्टा कर लीजिए, करुणा। तो बोले करुणा के कारण ही हमारा जन्म हुआ। माता पिता के अंदर करुणा प्रकट हुई, हमारा जन्म हुआ। भगवान के अंदर करुणा प्रकट हुई, हमारा जन्म हुआ। तो करुणा के, भगवान ने करुणा करके, देत कृपा बिनु हेतु स्नेही, भगवान ने करुणा करके मानव देह प्रदान किया। जीवन के समाप्त कहां होगा? बोले आखिरी में लोग क्या कहते हैं नन्ना जी, राम नाम सत्य है। तो सत्य पर करुणा, प्रेम, सत्य, तीन शब्द हैं। तो करुणा करके भगवान ने देह प्रदान की, ये जीवन मिला। और सत्य यह है कि मृत्यु होना है, तो मृत्यु सत्य है। और उन दोनों के बीच में बचता क्या है? बोले दोनों के बीच में प्रेम बचता है। इसलिए भैया सबके साथ प्रेम से रहिए, प्रेम का व्यवहार करिए। जिसने जीवन में प्रेम तत्व को समझ लिया उसका जीवन आनंद से भर गया, क्योंकि ये जीवन प्रेम करने के लिए मिला है। किससे प्रेम करें? प्रेम का मतलब यहां किसी आसक्ति से मत ले लीजिएगा। प्रेम का मतलब संकीर्ण बुद्धि और वासना से मत जोड़ लीजिएगा। प्रेम का मतलब है प्रभु से प्रेम करें।
हर किसी को भगवत स्वरूप मान के प्रेम करें, आसक्ति मूलक नहीं। सब भगवान के स्वरूप हैं, सब भगवान के जन हैं, सब भगवान के प्रिय हैं। ऐसा मानकर हमारे परिवारजनों से, हमारे पड़ोसियों से, रिश्तेदारों से, सबसे हम प्रेम रखें। लेकिन कैसा प्रेम रखें? बोले ये सब भगवान के हैं, भगवान का स्वरूप। भगवान की माया इतनी विलक्षण है। भगवान वेदव्यास मंगलाचरण में कह रहे हैं, तेने ब्रह्म हृदयादि कवये मुह्यन्ति यत सूरया। बोले जिनके कारण बड़े बड़े विद्वान मोहित जिनके विषय में हो जाते हैं, जिनको समझ नहीं पाते, ब्रह्मा जी भी जिनकी लीला देख के विस्मय में पड़ जाते हैं कि परमात्मा है। भगवान इतने सरलता से लीला करते हैं कि ब्रह्मा जी को लगता है कि ये कोई भगवान है। बड़े बड़े देवता जिनके संदर्भ में मोहित हो जाते हैं, जिनकी माया से यह जगत असत होते हुए भी सत्य लग रहा है और सत्य होते हुए भी परमात्मा असत लग रहा है, ऐसे परमात्मा का हम सब ध्यान करते हैं। सत्यम परम धीमहि। किसी नाम देवता का नहीं लिया, बोले सत्य रूप परमात्मा जो सत्य स्वरूप है, हम उसका ध्यान करते हैं। सत्यम परम धीमहि। भागवत का आरंभ भी सत्य से हुआ है और भागवत का समापन भी सत्य शब्द से हुआ है। तच्छुभदम विमलम विशोकममृतम सत्यम परम धीमहि। भागवत का आरंभ सत्य से और भागवत का समापन भी सत्य से, और भागवत के मध्य में भी सत्य। सत्यव्रतम सत्य परम तु सत्यम सत्यस्य योनिम निहितम च सत्ये सत्यस्य सत्यामृत सत्यनेत्रम सत्यात्मकम त्वाम शरणम प्रपन्ना। सत्य सत्य बार बार क्यों आया है? देखिए, व्यास जी ने मन में विचार किया कि कलयुग में ऐसे भी लोग हो जाएंगे ज्ञान गुमानी, जो संसार के नाम रूप को मिथ्या कहते कहते भगवान के नाम रूप को भी झूठा कहने लगेंगे। संसार का नाम झूठा है, संसार का रूप झूठा है, मिथ्या है, लेकिन भगवान का नाम सत्य है, परमात्मा सत्य है, उनका नाम सत्य है, उनका रूप सत्य है, उनका धाम सत्य है और उनकी लीला सत्य है। इस बात को प्रमाणित करने के लिए बार बार सत्य सत्य कहा है कि भैया भगवान का नाम सत्य है, ये जगत के नाम जैसा नहीं है, वो जगदीश है, उसका नाम सत्य है, उसका रूप सत्य है, उसकी लीलाएं सत्य हैं, उसका धाम सत्य है। सत्यम परम धीमहि।